यूक्रेन के ठिकानों पर रूस के तावर तोड हमले अभी भी जारी हैं तोप से यूक्रेन की पोजिशन को बनाया गया है निशेना यूक्रेन पर अटैक का रूस ने एक और वीडियो जारी किया है ये देखिए तस्वीरें आपके सामने हैं रूस की तरफ से अभी भी किस तरह से तावर तोड हमलों को अंजाम दिया जा रहा है ये आप देख सकते हैं इन तस्वीरों के जरिये तर पाठी जी ये तस्वीरें तो हमारे सामने हैं ही युद्ध की लेकिन साथ ही साथ क्योंकि प्रभान मंतरी नरेंदर मोदी यॉरप दोरे पर हैं और देखिए कितनी समझदारी की क्या बड़पन की बात जो उनकी तरफ से कही गई वो ये कि देखिए इस युद्ध में किसी की जीत नहीं होगी लेकिन नुकसान पूरी दुनिया का होगा ये समझदारी की बाते जो हैं ये युद्ध मुलकों की तरफ से क्यों नहीं की जा रही ताकि किसी तरह से इस युद्ध को शांत किया जाए और पूरे रीजिन में शांती स्थापित हो सके देखिए, यूरोपेन मुल्क इसलिए नहीं कर रहे हैं कि उनके उसके दो कारण है, एक तो युद्धोनमाद यूरोप में पूरे यूरोप में ऐसा चला हुआ है, कि नहीं नहीं हमें रूसको खतम करना है, दूसरी चीज यह है कि इसमें अमेरिका का जो हाथ है वो सबसे वन्चित करा रहा है, ये का कि नहीं नहीं रश्चा के साथ पैसान न करें, रश्चा को एमबार्गो करें, रश्चा को तो ये सब चीज इत लोए हैं, लेकिन बड़ा नुकसान पूरी दुनिया को भी तो सरो रहा है, इससे तो इनकार नहीं किया जा सकता, थोड़ी देर भविश्रवाणी का जिक्र हो रहा था अभी की स्तिती तो यह है कि खाद्यान संकट और आर्थिक तोर पर बड़े-बड़े देशों को नुकसान इस युद्ध की वजए से आज की सक्चाई तो कम से कम यह है जो प्रधानमंत्री मोदी ने जर्मनी में कहा था कि इस कि कमी से तो युद्ध जो है यह इस खाश करके पूरी दुनिया में इसने अपनी च्छाया डाली है और यह कहना कि इस युद्ध को अभी और लंबा खिचेगा या इसको हम नहीं प्रोग सकते इसे पूरी दुनिया के लिए बिनाशकारी साब पूरे यॉरप में देख रह आलात और रिजाल्स इस युद्ध की वज़े से जारी रहते हुए युद्ध की वज़े से देखने को मिल रहे है वर्ल्ड इम्मुनाइजेशन वीक पर टीवी नाइन नेटवर्क और जीयस के एक खास इनिशियेटिव ला रहा है जिसमें हम वैक्सिनेशन की एहमियत के ब हल से और देखिये टीवी नाइन नेटवर्क और जीयस के प्रेजन्स वैक्सिनेशन कार्ड हेल्थ का पासपोर्ट वर्ल्ड इम्मुनाइजेशन वीक की हर अपडेट के लिए देखिये टीवी नाइन डिजिटल अठाईस अपरेल साड़े तीन बजे